इस बार मैं अपनी वरिष्ठता के दम पर मैं मुख्यमंत्री पद का दावा करूं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में विधानसभा का चुनाव हो रहा है। विधानसभा चुनाव का मतलब haryana के मुख्यमंत्री, haryana की सरकार का चयन करने का चुनाव। 90 विधानसभा सीटों पर 5 अक्टूबर को मतदान होगा और 8 अक्टूबर को मतों की गिनती होगी, जिसके बाद तय हो जाएगा haryana में किसकी सरकार। जिस पार्टी के ज़्यादा विधायक आएंगे उस पार्टी का नेता मुख्यमंत्री बनेगा। हालांकि बहुमत के लिए विधायक चाहिए 46, लेकिन अगर कहीं कुछ ऐसा भी हुआ तो फिर ज़्यादा विधायक और विधायकों का जुगाड़ करने वाली पार्टी का नेता या जुगाड़ करने वाली पार्टी मुख्यमंत्री बन जाएगी। मैंने आपसे जुगाड़ वाली बात इसलिए कही क्योंकि 2009 में भी और 2019 में भी haryana में जुगाड़ वाली सरकार बनी थी। 9 में भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री बने थे और 19 में मनोहर लाल मुख्यमंत्री बने थे। दोनों के पास 40-40 एमएलए उनकी पार्टियों के चुनकर आए थे, बाकी एमएलए का दोनों पार्टियों के समय में जुगाड़ हुआ था। इसलिए मैंने आपसे जुगाड़ वाली बात की। haryana का मुख्यमंत्री बनने के लिए तमाम नेता ललायित हैं, तमाम नेता, चाहे वो इंडियन नेशनल लोकदल के अभय सिंह चौटाला हों, चाहे वो कांग्रेस के अंदर रणदीप सिंह सुरजेवाला, कुमारी सैलजा, भूपेंद्र सिंह हुड्डा हों, और अब चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के अंदर हों। कांग्रेस और इनेलो की बात हम इसलिए नहीं कर रहे कि इनेलो की जो पार्टी है वो खुद के सर्वे सर्वा हैं, वो कुछ भी बयान दे सकते हैं। और कांग्रेस के अंदर आंतरिक गुटबाजी इतने चरम पर है कि जिसको लेकर के आए दिन अखबारों में सुर्खियां बनती हैं। मैं आपसे बात भारतीय जनता पार्टी की कह रहा हूं। आज anil vij ने दावा ठोक दिया। anil vij कह रहे हैं कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा। गजब बात है। एक पुरानी उक्ति है, सूत ना कपास जुलाहे की लट्ठम लट्ठा। सूत ना कपास जुलाहे की लट्ठम लट्ठा। अभी तो कुछ तय नहीं हुआ, अभी तो चुनाव हो रहा है। haryana के अंदर कोई विधानसभा नहीं है इस समय। haryana के अंदर जो मुख्यमंत्री हैं वो अब काम चलाऊ मुख्यमंत्री हैं। सरकार कोई है नहीं haryana के अंदर, क्योंकि विधानसभा नहीं है, और सरकार इसलिए है क्योंकि खाली जगह रखी नहीं जा सकती। राष्ट्रपति शासन लगे या फिर केयरटेकर गवर्नमेंट होती है। नायब सिंह सैनी ने Haryana Vidhan Sabha को भंग करने की जब सिफारिश की तो राज्यपाल ने उनको केयरटेकर मुख्यमंत्री अनाउंस कर दिया। उन्हीं का मंत्रिमंडल काम कर रहा है, कोई फैसले नहीं ले सकता। इसलिए मैंने आपसे कहा कि सूत न कपास जुलाई की लट्ठम लट्ठा। 5 अक्टूबर को चुनाव होगा, 8 अक्टूबर को मतों की गिनती होगी, पता चलेगा किसकी हवा चलती है किसकी निकलती है। जिस पार्टी की हवा चलेगी, जिसके पास ज़्यादा विधायक होंगे, उसका नेता मुख्यमंत्री बनेगा।
अब anil vij साहब कह रहे हैं कि मुझे तो मुख्यमंत्री बनना है, कहना कह रहे हैं दावा ठोकूंगा। तो भैया दावा तो कोई भी ठोक सकता है। anil vij दावा तो ठोक रहे हैं और दावा पहली बार नहीं ठोक रहे। anil vij दावा तो लगातार ठोकते रहे हैं, पर अब की बार जरा ताल जरा दम कर ठोक रहे हैं। आप सुनिए anil vij ने क्या कहा था।
मैं haryana में भारतीय जनता पार्टी का सबसे वरिष्ठ विधायक हूं। मैं छह बार चुनाव लड़ चुका हूं, जीत चुका हूं और सातवीं बार मैं चुनाव लड़ रहा हूं। मैंने आज तक अपनी पार्टी से कभी कुछ नहीं मांगा है, परंतु इस बार सारे haryana प्रदेश की जनता के कहने पर मुझे बहुत लोग आकर मिल रहे हैं और अंबाला छावनी की जनता के कहने पर इस बार मैं अपनी वरिष्ठता के दम पर मैं मुख्यमंत्री पद का दावा करूंगा। बनाना या ना बनाना ये हाई कमांड का काम है।
anil vij haryana के छह बार विधायक रहे हैं। 1990 का पहला उपचुनाव जीते थे। 1996 और 2000 के चुनाव में वो निर्दलीय विधायक बने थे अपनी पार्टी से। एक विधायक का चुनाव आज तक वो हारे हैं, बाकी सभी चुनाव जीते हैं। छह बार के विधायक हैं, इसलिए दम ठोकते रहे हैं कि मेरा दावा बनता है। anil vij से पहले राव इंद्रजीत सिंह दावा ठोक चुके हैं, दावा कर चुके हैं कि भाई मुझे मुख्यमंत्री बनाया जाए, मैं मुख्यमंत्री का दावेदार हूं। राव इंद्रजीत सिंह कहते हैं कि 2014 में भी वो मुख्यमंत्री के दावेदार थे, 2019 में भी मुख्यमंत्री के दावेदार थे। नायब सिंह सैनी को अमित शाह घोषित कर गए थे कि इनको अगर haryana की सरकार बनेगी तो haryana का वजीर आलम बनाया जाएगा, haryana का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। नायब सिंह सैनी तीसरे नेता हो गए। मनोहर लाल भी सोच रहे हैं कहीं कोई जुगाड़ लग जाए अगर तो फिर एक बार haryana फिर मिल जाए, क्योंकि haryana की जो सारी टिकटें बटी 90 विधानसभाओं में जो haryana के चेहरे उतारे गए, राजनीतिक लोग कहते हैं कि उन पर मनोहर लाल की छाया पूरी रही। हालांकि कल नरेंद्र मोदी आए थे कुरुक्षेत्र के अंदर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली थी, जनसभा थी, और उस सभा के अंदर मनोहर लाल खट्टर नहीं थे। मनोहर लाल haryana के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं साढ़े नौ साल तक, जिनकी रीति नीतियों पर haryana चला। आजकल जो केंद्र सरकार के पावर मिनिस्टर हैं, जिनके पास आवास देने का मंत्रालय है, यानी कि शहरी विकास मंत्रालय भी उनके पास है, करनाल के सांसद हैं। कल जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो रैली थी, जो जनसभा थी, वो 23 विधानसभा क्षेत्रों की जनसभा थी और वो 23 विधानसभा क्षेत्र, उसके अंदर करनाल जिले के भी विधानसभा क्षेत्र थे। 23 विधानसभा क्षेत्रों की जो रैली हुई उसके अंदर करनाल जिले के भी सभी विधानसभा क्षेत्र थे, लेकिन करनाल के सांसद मौजूद नहीं थे।
सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो, मोदी सरकार के वजीर हैं वो, और वो उस सभा में, उस रैली में मौजूद नहीं रहे। अब बात आ जाती है मुख्यमंत्री पद पर दावा ठोकने की। anil vij, इसमें कोई दो राय नहीं है, पार्टी के सीनियर नेता हैं, इकहत्तर साल की उनकी उम्र हो चुकी है। 1970 से वो सक्रिय हैं। भारतीय जनता पार्टी में एबीवीपी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के अंदर हुआ करते थे, उसके अंदर भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष बने। पार्टी को माँ कहते हैं, हालाँकि एक बार झगड़ा तो घर में भी हो जाता है। तो anil vij का विवाद भी हुआ था पार्टी में, भारतीय जनता पार्टी के साथ उनका विवाद भी रहा था और उस समय वो निर्दलीय चुनाव जीत करके और अपना एक झंडा डंडा अपना ले लिया था, अपनी पार्टी खड़ी कर दी थी, उसके बैनर तले वो विधानसभा में पहुंच गए थे। बाद में फिर से भारतीय जनता पार्टी में आ गए और छः बार विधायक रह चुके हैं, एक बार चुनाव हार गए थे। anil vij गब्बर के नाम से मशहूर हैं और गब्बर का मतलब होता है कि जो चीज़ नहीं मिल रही उसको कैसे ना कैसे करके लिया जाए। 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो भी anil vij मुख्यमंत्री पद के दावेदार थे। नाराज भी हुए थे, कुपित भी हुए थे कि भाई उनकी दावेदारी थी लेकिन उनको पार्टी ने गंभीरता से लिया नहीं। अब वो दावेदारी तो कहीं भी ठोक लें, लेकिन दावेदारी ठोकी तो जाएगी मोदी और शाह के सामने, दावेदारी ठोकी तो जाएगी नड्डा जी के सामने और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व के सामने। वो दावेदारी उन्होंने पहले भी ठोकी थी, 2014 में भी दावेदारी मानी नहीं गई थी उनकी। 2019 में जब फिर से भाजपा की सरकार बनी तो घोषित चेहरा थे मनोहर लाल, उनके नेतृत्व में 75 पार के नारे के साथ भाजपा चुनाव मैदान में आई थी, हालाँकि 40 रह गए थे। anil vij तब भी चाहते थे कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए, 2019 में दावा तब भी ठोक दिया था। मनोहर लाल जी की विदाई हुई और नायब सिंह सैनी को haryana का जब मुख्यमंत्री बनाया गया 12 मार्च 2024 को, तब बहुत कुपित हुए थे, तब बहुत नाराज हुए थे anil vij. कह रहे थे कि मेरा हक है, मैं बहुत पुराना हूं, लेकिन पार्टी ने उनकी एक नहीं सुनी, वो दावा ठोकते के ठोकते रह गए। मंत्री थे, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री बनने चले थे, गृह मंत्री भी नहीं रहे। कहते हैं कि तीबे जी चले थे चौबे बनने, दूबे बन के लौटे। तो anil vij साहब उस समय haryana के गृह मंत्री हुआ करते थे। मनोहर लाल जी की सरकार में खूब उनको मनाया भी गया कि आप मंत्री फिर से बन जाओ। उनकी जिद थी कि मुख्यमंत्री बनाओ, डिप्टी सीएम बनाओ। पार्टी ने उनकी सुनी नहीं और गृह मंत्री भी नहीं रहे। अब कह रहे हैं कि अगर अब सरकार आती है तो फिर मैं मुख्यमंत्री बनूंगा। और इसलिए मैंने आपसे कहा था कि सूत ना कपास जुलाई की लट्ठम लट्ठा, तीन तो सीधे सीधे दावेदार हैं। anil vij दावा कर रहे हैं, रा, चौधरी राव इंद्रजीत सिंह दावा कर रहे हैं, नायब सिंह सैनी तो हैं ही हैं, वो तो घोषित हैं, उनको घोषित कर रखा है।
अमित शाह जी ने और भारतीय जनता पार्टी आला कमान ने। मनोहर लाल जी का मैंने आपको कह दिया कि जिनकी पसंद से टिकट वितरण हुआ है तो कहीं ना कहीं उनके मन में भी चल रहा होगी, शायद मेरा भी नंबर लगे, और भी बहुत सारे नेता होंगे, क्योंकि जब विधायक चुनकर आएंगे, 2014 में जब विधायक चुनकर आए थे कैप्टन अभिमन्यु, उनके मन में भी इच्छा थी बड़ी मुख्यमंत्री बनने की। अगर वो विधायक चुनकर अब आ जाएंगे तो फिर भी उनकी इच्छा होगी। ओम प्रकाश धनखड़ साहब, उनकी भी बड़ी इच्छा थी 2014 में जब सरकार बनी थी भाजपा की कि उनका नंबर लग जाए, नंबर नहीं लगा, 19 में चुनाव हार गए और 19 में चुनाव हारने के बाद ओम प्रकाश धनखड़ बने भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष। और मुझे उनका वो वीडियो, वो भाषण आज तक ध्यान है जब वो कहते थे कि एक नंबर वाली कुर्सी तो तब मिलेगी जब आप विधायक बना दोगे। अब अगर विधायक बन गए बादली से ओम प्रकाश धनखड़ साहब तो उनका भी दावा होगा, दावा तो और भी बहुत सारे नेताओं का होगा लोग। लेकिन अगर हुकूमत आएगी, अगर वजा, अगर सरकार आएगी, अगर अक्सरियत मिलेगी, यानी कि उनको बहुमत मिलेगा तो सरकार बनेगी। वैसे आपको क्या लगता है कि anil vij का दावा कितना मजबूत है? आपको क्या लगता है कि अगर अब की बार भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिला तो फिर कौन से चेहरे पर बीजेपी अपना उसको मोहरा बनाएगी, यानी कि कौन से चेहरे को आगे किया जाएगा? और आपको क्या लगता है कि क्या अब की बार भारतीय जनता पार्टी को haryana में बहुमत मिल सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।